हालो लोलकुम चीटर गांबस, आज की वीडियो में हम फ़ांची डूस्टपर बनाना सेख़ेगे ये मैंने पिंट्रिस से इंस्पायाड होके बनाया है और ये सिमेंट से बना है और बहुत इसी है बहुत इसी दी, कोई भी इससे बना सकता है तो इसे बनाने के लिए मैंने ये सिमेंट और पानी से मिक्स्टर बना के मोल में ट्रांसफर करके रखा हुआ है और यहाँ पर मैं एक ग्लास पेपर ग्लास यूज़ कर वे अज़ मोल आपको कोई और मोल चाहिए तो आपको भी उसकर सकते है मैं ने एक रसी ली और उससे छोटी बिना लिये और उसको नौट करके सिमिंट में डाल दिया मैंने हाफ पहले सिमेंट भरा फिर वो रसी ढानी रोग पर से और बरदी ये इतruck के वो कि इसमेंट रह ruin ने निकलि ना जब मैं ॊसे खीचू और इसको मैंने दो दिन कम्पलीट सुखने के लिए रख दिया है ओके सो अब मैं दो दिन के बाद इसे अन्मोल्ड करूगी तो इसकल मैं एक सिजास के हप से उसे काट रहे हो उपर से तो इसली टेर हो जाएगा और मैं सलोली टेर करूगी क्योंकि अंदर से अगर सुखा है की नहीं वो मुझे नहीं वाल। उपर का लिया है सुखा देख रहा मुझे समझ ऐसे जैसे धीरे धीरे टेर करूगी वो निकलेगा और अगर आप घाई करके उसे इमजेट निकालने की कोशिश करोगे तो पूरा अंदर से टूटा हो निकलेगा और यह थोड़े थोड़े चिप्स निकलेगे इस ओके पिकल सेमेंट है वो होता है थोड़ा अनिविन आ जाता है टेक्स्टर बदेट अब मैं इसे पानी मारोगी दो तेन दिन कंटिनियूसली उसे डिप करोगी पानी में लब डिप करके निकाल दोगी डिप करके निकाल दो गये ऐसे दिन में तीन शाइट करोगी की सयमेन क्राइब ना हो आफलेंपल सरी प्रोसेस चो केपूर मोल्ड हार और उसे क्राइक होने से बचाने के लिए ऑगे तो अब दो दिन के बाद ये completely dry and ready है और एककम hard हो चुका है और अब इसे हम एक glue का coat करेगे कि और उपर से चिपना हो जाए या कही मतलब कुछ तूटे नहीं वो एक protection layer की तरह होगा और glue को सुखने में ज्यादा time ने लगेगा it will hardly take like one or two hour पहले में ये candy stick मैंने glue एक बोल में ले लिया अब चाहे तो इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके use कर सकते हो मैं directly use कर रही हूँ और मैं candy stick के help सिपना एक अच्छा thick layer करने वाली थी पर वो प्रॉपली काम नहीं किया it was not even मतलब कहीं पर बहुत जादा कहीं पर बहुत कम वह लग रहा था तो फिर ये देखे आप देख सकते हैं वह बहुत डिफिकल्ट हो रहा था और बहुत time consuming भी हो रहा था तो फिर मैंने paint brush पे switch खिया और उससे फराफट coat कर दिया है कर देखे आ झाल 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 पेंट और डेकोरेट करेगे ताकि वह कहीं पर भी गिरे नहां और मैसीन हो जाए और हमें इसके लिए एक पेपर टेप लगेगी तो डेकोरेट पेंट लगेगे पेंट इसके मेटलिक पेंट, पैस्टेल पेंट करेंट या ? यह यह कालाइब अपर शीट यह क्या यहां के पेंट करना स्टाट करोगी तब आपको डिजाइन समाज में आ जाएगा मैं यहां पर कुछ इंस्पिरेशनल फोटो अपलोड किये है स्क्रीन पर आप ऐसे भी कुछ डिजाइन कर सकते हैं देखके अपके उपर है और let's get started now मैंने मैंने triangles पहले ही टेप से बना के रख दिये हैं और मैं इसे direct paint कर रही हो आप चाहे तो पेंसल से पहले triangles बना सकते हैं मैं paper tape इसके लिए यूज़ कर रही हूँ ताकि अगर वो भार चला जाए थोड़ा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं वो tape निकालोगे तब एकदम clean edge आ जाएगी मैंको तो मैंने यह copper shade लेके triangles पे outline करके roughly paint कर रही हूँ concrete है तो अगर आप water colors यूज़ करोगे तो मतलब नहीं है आपको acrylic paints या oil paints ही यूज़ करना पड़ेगा आपको इस पे यह acrylic paint है तो वो shine भी आएगा और यह waterproof भी है और one layer is not enough at least two layers आपको उसे paint करना पड़ेगा यूज़ मैं quickly furafat paint कर रही हूँ और इसे दो layers paint करोगी एक flow लगा के उसे dry करोगे और इस पे का layer और उपर मैं rope के around एक circle draw कर रही हूँ यह step completely optional है आपको कोई और design करना है या वसे उपर का भी पूरा paint करना है वह आपके ओपर है मैं ऐसे ही करोगी उससे circle और छोड़ दोगी और यह tapeses गीले में नहीं निकालना paint completely सुखे तब निकालना तो आप मैं carefully यह tapes नकाल रही हूँ दीरे दीरे से कहीं वह सिमेंट भी उसके साथ नहीं निकले सुपल वेडी कैफुली और आप अभी यह designs देख सकते हों किने cute triangles आया है रहा है अच्छा लग रहा है जो gaps है जो सिमेंट का color आपको चाहे तो आप ब्लाक यूज कर सकते हैं या कुछ और या आप वो ट्राइंगल्स की लाइन को ब्लाक पेंट करके उसे हैलाइच कर सकते हों और वो और ब्यूरिफुल लगीगा मैं ऐसे ही रख रही हूँ से और टेप्स निकारने के पाद मुझे थोड़ी ट्राइंगल्स अनीविन लगे तो मैं फ्री हैंड अभी कर रही हूँ उस पे ताकि वो एविन लगे थोड़ा सा इसे स्लाइट ली और यह अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक शेयर और कमेंट अंटल नेक्स टैंग बाबाए देख के